काफी बारिक और सुगंदित देशी धान है ये पारवती फूल और इसे लगाया नरसिंगपुर जिले के गर्धा गराम के क्रशक राजेंद्र जी ने रादेन जी नमस्कार ये बताए कि ये खाने में कैसी है एकदम बहुत बढ़ी आया है सुगंदित है मुलायम है स्वादिष्ट है देशी धान है पहले चलता था समय टाइप कर रहता है चाबल उस टाइप कर है अच्छा और बारिक में सुगंदित वेराइटियां बहुत कम ह उसे साब से पारवती फूल वास्ताव में बहुत अच्छा है और इस वर्स आपने पूरा जैविक तरीके से इसे लगाया है क्या क्या इसमें डाला है आपने इसमें सजी उजल डाला सजी उजल सडरस डाला सडरस बिलवरस डाला बिलवरस जी तो सजी उजल जो है ये इसन इसकी भीमारियों को रोका नाइट्रोजन की पूर्ती की देखिए पौदे बिल्कुल हरेक अच्च है और सड्रस इसका टेस्ट बढ़ाता है बिल्वरसायन इसके दाने अच्छे बनाता है देखिए दाने बहुत बढ़िया है और फसल भी आपकी बहुत अच्छी आने वाली है और क्या विशेषता है इस दान की अच्छा देशी बीज है आपके घर का जैविक बीज जो पिछले आप तीन साल से जैविक खेती कर रहे है अच्छा तो और मुझे आप ये बताईए कि जो सामाने उपज है दूसरे धान की जो बारीग धान है उसमें इतनी अच्छी उपज नहीं दिखती जितनी इसकी दिख रही है तो और सत उपज भी इसकी ज्यादा समझ में आ रही है इसमें कंसे भी काफी मोटे मोटे कंसे आए है और इसकी भूमी सजीव होगी सर्जी इसमें लगतार तीन साल से जेविट कर रहा है अच्छा इसकी मिट्टी सजीव हो चुकी बहुत बढ़िया जो भी इसका उत्पादन आता है मुझे बताईएगा बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब करें हमारी चैनल हर्वप वर्ड हिंदी को और बैल आइकॉन को दमाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकेएगे